नमस्ते दोस्तों, आप सबका मैं स्वागत करता हूँ स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में HOMIOPETHIK की एक दवा, जिसका नाम सुनेंगे तो आप कहेंगे ये क्या कर रहा है। दवा का नाम है GLYCERINUM। GLYCERINUM, जो ग्लिसरीन आता है, GLYCERINUM, इसका मैं आपको परिचय देता हूँ। GLYCERINUM औषधि का उपयोग दिमाग और शरीर की KAMJORI को दूर करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा DAIBITIJ का रोग हो जाने पर भी इस औषधि का प्रयोग करने से बहुत लाभ होता है। GLYCERINUM KAMJORI की दवा है और DAIBITIJ की भी बहुत अच्छी दवा है। इसके अलावा विभिन्न रोगों में ये बहुत अच्छा काम करती है। इसके रोगी के सिर के अंदर ऐसा महसूस होता है उसको कि सर के ऊपर वजन रखा हुआ है। सिर में तेजी से होने वाली जलन, मासिक स्राव आने से दो दिन पहले सिर में बहुत तेज दर्द होना, बहन बेटियों को माहवारी आने के दो तीन दिन पहले तेज दर्द होता है। सिर के पीछे का हिस्सा बहुत भारी सा महसूस होना, इन लक्षणों में रोगी को GLYCERINUM देने से बहुत लाभ होता है। इसके रोगी के नाक के जो लक्षण हैं, नाक का बंद हो जाना, छींकें अधिक आना, नाक के पीछे के हिस्से से स्राव का होना, श्लेष्मिक झिल्ली पर किसी चीज़ के रेंगने जैसा महसूस होना आदि लक्षणों के आधार पर रोगी को ग्लिसरीन औषधि देने से लाभ मिलता है। और चेस्ट यानी कि छाती के लक्षण, बहुत तेजी से होने वाली खांसी के साथ शरीर में KAMJORI सी महसूस होना, छाती का भरा हुआ सा लगना, इन्फ्लुएंजा, निमोनिया का बुखार होना आदि लक्षणों में रोगी को GLYCERINUM औषधि का प्रयोग कराने से बहुत लाभ मिलता है। पेशाब से संबंधित लक्षण, पेशाब का बार बार आना तथा काफ़ी मात्रा में आना, पेशाब के साथ मीठा ज़्यादा आना यानी कि शुगर आना, मधुमेह यानी DAIBITIJ का रोग हो जाना आदि लक्षणों के किसी व्यक्ति में ये लक्षण नजर आए तो उसे GLYCERINUM औषधि का सेवन कराने से बहुत लाभदायक है। देखिए, ये DAIBITIJ और खांसी, JUKHAM और KAMJORI की बहुत अच्छी दवा है। अधिकतर DAIBITIJ के जो पेशेंट होते हैं तो जो प्रचलित दवाइयाँ ही होती है, अधिकतर उन्हीं को ही लिख पाते हैं। कुछ दवाइयाँ ऐसी है जो बहुत अच्छा काम करती है, जिन पे निगाह नहीं जाती, उनमें से एक ये दवा है GLYCERINUM। istriyo के अपने पूरे शरीर में थकावट सी महसूस होना, बहुत ज़्यादा मात्रा में माहवारी का स्राव होना, गर्भाशय के नीचे की ओर दबाव देता हुआ भारीपन सा महसूस होना, ऐसे लक्षणों में रोगी को GLYCERINUM देने से लाभ मिलता है। शरीर के जो बाहरी अंग हैं, जैसे हाथ पांव हैं, पैरों में बहुत तेजी से होने वाला दर्द, पैरों का काफ़ी गर्म और बढ़ा हुआ सा लगना, बार-बार होने वाला गठिया का दर्द जैसे लक्षणों में GLYCERINUM औषधि का सेवन लाभकारी रहता है। इसकी तुलना यानी कि इसकी समकक्ष दवाइयाँ या इसके जैसे ही लक्षणों वाली जो और दवाइयाँ हैं तो वो हैं लैक्टिक एसिड, जो एक DAIBITIJ की बहुत अच्छी दवा है। दूसरी दवा है जेलसीमियम, क्योंकि जेलसीमियम के अंदर भी सिर के पीछे के भाग में दर्द होता है और ग्लिसरीन के अंदर भी सिर के पिछले भाग में गर्दन के ऊपर गुद्दी बोलते हैं देसी भाषा में, वहाँ दर्द होता है। इसलिए इसकी तुलना <clears throat> DAIBITIJ में लैक्टिक एसिड के साथ होगी और इस तरह के सिर दर्द और गर्दन के पीछे से जो दर्द होता है तो जेलसीमियम के साथ होगी और कलकेरिया कार्ब से भी इसकी तुलना इसलिए होगी क्योंकि कलकेरिया कार्ब भी KAMJORI की दवा है और ये भी KAMJORI की दवा है। अब इसकी डोज जो है खुराक ग्लिसरीन औषधि की थर्टी एक्स यानी कि तीस एक्स से लेकर ऊँची शक्तियाँ तक रोगी को रोग के लक्षणों के हिसाब से देने से आराम आता है। यानी कि इसकी तीस एक्स पोटेंसी काम करती है और इससे भी ऊँची हाई पोटेंसी होती है, वो भी काम करती है। अगर ये लक्षण मिलते हों और आप अपने आप लाते हैं या खाना चाहते हैं तो GLYCERINUM,30,X का दिन में तीन बार प्रयोग पंद्रह बीस दिन तक करें, उसके बाद अपने डॉक्टर से एडवाइस करें। दोस्तों, आज मैंने आपको HOMIOPETHIK के अंदर ग्लिसरीन से बनी हुई GLYCERINUM dawa 30X के गुण बताए। देखो, ये दवा बहुत अच्छी है, DAIBITIJ में भी काम करती है और करती है। और दूसरी बात ये कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। तीस पोटेंसी के कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, तीस एक्स के, दो सौ के भी नहीं है, लेकिन फिर भी दवा दवाई ही होती है। अगर CHIKITSAK की राय लेके अगर आप लेंगे तो लाभ में रहेंगे, क्योंकि जो आदमी पूछ पूछ के चलेगा तो खड्डे में नहीं गिरेगा। और कोई यूँ समझेगा कि मैं बहुत जानता हूँ, अपने को बहुत समझदार महसूस करना अक्लमंदी की बात नहीं, तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से अथवा मैं सुबह साढ़े छः से आठ फ़ोन पे रहता हूँ, मुझसे आप कभी भी पूछ सकते हैं। ये एक अच्छी दवा है, आप लाभ उठाइए। Thanks.